वो गुंडा है, वो दो नंबर काम करता है, वो चोरी का जो मतलब गाड़ी चोरी होता है ना, उसका सप्लायर है। गोपाल अग्रवाल जो है हमेशा यहाँ पर तनाव पैदा करने की कोशिश करता है, लोगों पर केस कराने की कोशिश करता है। हम
Khabar Seemanchal में सभी साथियों का स्वागत है। आज हमारे साथ बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और वर्तमान में ठाकुरगंज विधानसभा के JDU विधायक नौशाद आलम साहब है। आज हम उनसे जानेंगे आगामी चुनाव के बारे में, विकास के मुद्दे के बारे में और विवाद के बजा के बारे में भी उनसे बात करेंगे। स्वागत है आपका सर।
धन्यवाद। हम आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं कि आप विकास के बारे में भी, चुनाव के बारे में भी और जो मेरे साथ जो विवाद हुआ उसकी जानकारी के लिए हमारे पास आए और सही जानकारी के लिए आप आए यहाँ आए हैं, इसके लिए हम आपको आपका धन्यवाद करते हैं। हम आपको आपके चैनल को मुबारकबाद देते हैं।
चुनाव की तैयारी कैसे चल रही है?
चुनाव की तैयारी तो चल रही है। अब जो हमने काम किया है लोगों के बीच, उस काम को हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। दस साल में जो हम काम किए हैं, इस दस साल में जो काम हुआ है, उस काम को बता करके जो नीतीश जी का काम है, जो हमारे बिहार सरकार का काम हुआ है क्षेत्र में, उसी को बता करके हम चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं।
क्या क्या सर लोग संतुष्ट है आपसे, आपके विकास से?
अब संतुष्ट तो मतलब कितनों भी काम कीजिए, संतुष्टि तो नहीं होती है, लेकिन लोगों को ये जानकारी है कि काम बहुत काम हुआ है, हर जगह काम हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा काम हुआ है। पिछले दस साल से पहले जो भी प्रतिनिधि रहा है, किसी गांव में अगर वो एक काम किया है तो हम दस काम किए हैं। किसी गांव में अगर वो एक भी काम नहीं किया है तो हम एक दो काम किए हैं।
लेकिन आज भी आपके इलाका में आपको ऐसी क्या मजबूरी पड़ गई सर कि आज भी आप चचरी पुल का उद्घाटन करना पड़ा?
अब एक जगह जहाँ पर चचरी पुल की बात है तो वो रोड वहाँ से नूरी चौक से लेकर के आजम नगर ननकार तक रोड बना है। नूरी चौक से हाथी डुबा होते हुए खेरबाड़ी तक रोड बना है। नूरी चौक से खेलाबीटा तक रोड बना है। नूरी चौक से आपको रुई धासा तक, तेतुलगुड़ी तक, बाबर नाइन तक रोड बना है। जब इतना काम हुआ है, दस काम अगर हुआ है, चार पांच गांव में अगर दस रोड बना है तो क्या एक रोड और पुल नहीं बनना बन मतलब नहीं बना हुआ हो सकता है क्या? ऐसा तो नहीं है कि नहीं बना हुआ हो सकता है।
लेकिन आपके इलाके में बहुत सारे भगडावर पंचायत में भी कलवर्ट के पास भी एक चकली का पुल है।
भोगडावर पंचायत में हम कुछ नहीं जानते। हम ये जानते हैं कि हमने भोगडावर पंचायत में बीस से ज़्यादा काम किया है, बीस से दस से ज़्यादा रोड बनाया है, दो तीन चार अभी भी एक बड़ा पुल बन रहा है। आप नोनिया टारी के पास एक बड़ा पुल बन रहा है, रोड के किनारे से जाइएगा तो देखिएगा। आप हाथी डुबा के पास जहाँ पर चचरी पुल का हम ये किए, उद्घाटन किए, चचरी पुल के सामने एक माटी खुरा जाने के लिए रोड बन रहा है। वहीं सामने माटी खुरा से मतलब उसी रोड से आपको जा कर के भोगडाबर जाने के लिए एक रोड बन रहा है, भोगडाबर खाड़ी बस्ती जाने के लिए रोड बन रहा है। वहीं पर नोनिया टारी के पास वहीं पर एक पुल बन रहा है और वहीं पर खेलाबीटा जाने के लिए, बावन डांगी जाने के लिए पुल सैंक्शन हुआ है। तो नूरी चौक का जो है ना, नूरी चौक का रोड और पुल है, वो भी प्रक्रिया में है। ऐसा थोड़ी है कि हम बड़ा मतलब बड़ा बड़ा काम का ही करते हैं। हम बड़ा बड़ा काम करते हैं, बड़ा का बड़ा काम कार भी करते हैं तो लोग छोटी छोटी खुशी के लिए भी लोगों का हम शिलान्यास या कुछ करते हैं लोगों की खुशी के लिए।
माने विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ेंगे इस बार।
हाँ, विकास के मुद्दे पर अगर चुनाव नहीं लड़ा जाएगा तो लड़ाई मतलब चुनाव लड़ना बे बेमतलब हो जाएगा। जब इतना विकास किया गया है तो उसी पर हम लड़ेंगे। हम दस रोड बनाए हैं अगर भोगडावर पंचायत में तो दस रोड को दिखा के ना करेंगे, नहीं एक दो रोड दिखा करके हमको मतलब एक पंचायत में एक पुल, एक रोड या एक कोई चीज़ दिखा करके हमारा विरोध करे, लेकिन हम दस रोड दिखा करके, दो चार पुल दिखा करके, दो एक मदरसा दिखा करके, कब्रिस्तान की घेराबंदी दिखा करके और दूसरा काम दिखा करके हम लड़ेंगे इलेक्शन।
लेकिन सर एक बात और है कि हम लोग सभी जानते हैं, पूरा ठाकुरगंज विधानसभा से kishanganj जिले के सभी लोग जानते हैं सीमांचल की आपकी छवि बहुत साफ है, लेकिन ऐसी क्या वजह होगी पिछले पंद्रह जून को कि आपके साथ कोई ऐसा विवाद हुआ, वो सामने प्रकाश आया?
मतलब छवि साफ है, हम तो साफ रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस दौर में, हाँ, इस दौर में छवि को साफ रखना बहुत मुश्किल पड़ रहा है।
पूरा कहानी बताइए सर, क्या हुआ?
आदमी अगर सीधा हो, आदमी सही हो, आदमी छल कपट वाला नहीं हो, तो कहीं ना कहीं कोशिश लोग ये करता है कि इन पर कोई ना कोई झूठा, कोई झूठी बात डाल करके इनको फंसाने की हम कोशिश करें, ये लोग कोशिश करता है। तो अब हम उस दिन गए पाँच बजे, जब यहाँ से गए चले हम पाँच बजे, पाँच बजे वहाँ गए तो मेरे पास, मेरे साथ पूर्व मुखिया साबिर साहब थे साथ में, पूर्व मुखिया तनवीर साहब थे और वो दोनों साथ में थे, दो चार लोग, दो तीन लोग हमारे साथ और भी थे। तो हम लोग यहाँ से गए उस गांव में, बालूबाड़ी वाला गांव में। तो बालूबाड़ी गांव में आप लोगों को जाना चाहिए कि बालूबाड़ी गांव में 2010 से पहले किसी गली में एक तो पीसीसी का रोड नहीं था, किसी गली में, यानी कोई काम नहीं हुआ था किसी एमएलए का। उससे पहले तो पाँच छः एमएलए होगा ना भाई, पाँच छः एमपी होगा, यानी दस साल से पहले दस एमएलए और एमपी बने होंगे। तो हम ये पूछते हैं उन लोगों से कि आप कोई में से कोई एक आदमी क्या बालूबाड़ी गांव को नहीं देखा कि यहाँ पर भी काम होना चाहिए? तो किसी ने आज तक एक रोड या एक पुल का काम नहीं किया, एक पीसीसी का सड़क, एक गली का काम नहीं किया। और एक और हम जो है आए सबसे पहले तो उनका कब्रिस्तान का कटाव हो रहा था, हम उसका काम किए। फिर उसके बाद बालूबाड़ी में पूरब तरफ से उसका नदी कट रहा था, हम उसका काम किए। फिर दक्षिण तरफ से नदी कट रहा था, फिर उसका काम किए। फिर एक मदरसा का भी अभी नया मदरसा का भी पेमेंट हो रहा है, उसका हम कर, काम किए। बिजली लगी है, हम बिजली का काम किए। साल साल दो साल पहले एक पीसीसी सड़क की ज़रूरत थी वहाँ पर, वो हम वो काम किए। और हमको लगता है सिर्फ वहाँ के लोग कटाव जो वाला जो काम है, कटाव निरोधक काम का कार्य के लिए मांग किया है हमेशा से, लेकिन रोड का काम किसी ने मान का, आज तक कोई आदमी मेरे पास रोड के काम रोड के लिए नहीं आया। हम खुद ज़रूरत महसूस किए कि उसको भी मुख्य सड़क से जोड़ना चाहिए, जबकि उस वहाँ जाने में एक तरफ से नदी भी कट रहा है, रास्ता भी काट दिया है, नदी जो है ना रास्ता का रास्ता को काट दिया है, तब भी हम ये कोशिश कर रहे हैं कि मुख्य सड़क से जुड़ जाए और हम वो काम कर रहे हैं। उसके बाद जब पाँच तारीख को पंद्रह तारीख को हम वहाँ गए तो लोगों ने हमको रास्ता नहीं दिखाया, रास्ता में बरसात का पानी दिखाया। तो रास्ता में बरसात का पानी तो होगा ही, ऐसा तो नहीं है कि रास्ते बरसात जब हो रही है तो रास्ता में बरसात का पानी भी तो होगा। रास्ता जब बन रहा है तो लॉकडाउन में काम रुका भी तो होगा। तो लॉकडाउन में काम रुक गया, फिर अभी बारिश हो रही है, बारिश लग गया, पानी लग गया है, और उसके बाद लोगों ने ये दिखाया कि भाई पानी लग गया है, इसका क्या उपाय है। तो हम वहाँ पर लोगों को कहे कि भाई रोड बन रहा है तो पानी उनी कम हो जाएगा तो रोड बनेगा। तो उसके बाद लोग हंसी मजाक किए, हम चले गए, आगे बढ़ गए। फिर वहाँ पे आगे भी गए तो वहाँ भी देखते हैं दस आदमी बैठे हुए हैं। तो उन लोगों ने भी कहा कि हम लोग का रोड का हालत बहुत ख़राब है। बोला कि हम तो देखने के लिए वही आए हैं, तो हम देख लिए हैं। फिर वहीं पर मौके पर से ही सबसे पहले जेई से बात किए, वो बोले कि ठीक है हम छुट्टी में हैं, एक दो दिन में आएंगे तो हम इसको देख लेंगे। उसके बाद फिर जो ठेकेदार है उससे हम बात किए। हालांकि ठेकेदार ये भी कहा कि आ, सर अगर हमको काम करने के लिए नहीं, हालांकि वहाँ ज़मीन का भी कुछ मामला है, वो ज़मीन का मामला हमारा नहीं है, ज़मीन हाँ वो तो गांव वाले का है।
गांव वाले का है।
गांव वाला अगर कहीं पर मतलब कोई काम में अवरुद्ध होता है तो वो लोगों का काम है उसका हल करे, ये नहीं कि सरकार ही उसका हल करेगा, ये मुमकिन नहीं हो सकता है। तो लोगों को हल करना चाहिए, जो नेतागिरी करता है वहाँ पर तो उस बात का हल करना चाहिए। अगर वो नेतागिरी कर रहा है उस बात को हल करता तो हम लोगों को भी और रोड गांव वाले को भी फ़ायदा होता कि वो रोड बनता, लेकिन ऐसा तो किया नहीं। उसको तो मतलब लोगों को किसी को उकसाता है, ज़मीन रो मतलब ज़मीन रुकवाने के लिए भाई नहीं कटना चाहिए, अगर कट रहा है तो नहीं बनना चाहिए, बन रहा है तो ऐसे क्यों बन रहा है। तो ये वहाँ का अगर कोई नेता है या कोई ज़िम्मेदार आदमी है तो ये उसको करना चाहिए, लेकिन उन लोगों ने किया नहीं और जिसके वजह से भी लेट हुआ। और आज भी ज़मीन का मामला झमेला है ही, ऐसा नहीं है आज भी झमेला वहाँ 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 के नेताओं को ठीक करना चाहिए। वहाँ का जो नेता है ना, जो नेतागिरी करता है, जो दलाली करता है, जो गुंडागर्दी करता है, तो वो अगर दौनिया है।
ऐसा तो नहीं कि कोई पा, पार्टी पॉलिटिक्स का ये साजिश है।
नहीं नहीं तो साजिश तो है ही है, लेकिन हम आपको कहानी बता दे रहे हैं कि भाई जब लोगों को हम संतुष्ट कर दिए कि आपका काम होगा, आपके काम में ये ये अड़चन है, लॉकडाउन का अड़चन था, अभी बारिश हो रही है, बारिश का भी तो अड़चन है, हम लोग अपना घर बना रहे हैं, जिस दिन बारिश होती है लेबर नहीं आता तो हम लोग क्या करेंगे, उसको ज़बरदस्ती लाएंगे। तो ये चीज़ हम लोग लोगों को बताया, लोग संतुष्ट हुए। उसके बाद हम चले गए उस जगह पर जहाँ पर कटाव निरोधक कार्य नहीं हुआ है और वो लोग एक महीना से मेरे पास दौड़ रहा है कि हम लोगों का काम नहीं हो रहा है। तो हम वहाँ जाके देखे और हमको लगा उस वक्त भी वो लोग आए थे कि यहाँ काम होना चाहिए और उसके बाद वहाँ काम नहीं हुआ। तो हम लोग हमने उसको ये आश्वासन दिया कि इस बीच हम पटना भी गए थे और पटना में हम लिख करके मंत्री जी को दे के आए हैं आप लोगों का, इसलिए आप लोग घबराइए नहीं, हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों का भी काम हो जाए। ये कह करके फिर वो लोग बहुत खुश हुए, उन लोगों को इत्मीनान हो गया। हम चले गए तो उन लोगों को जाना मतलब मेरे लिए उन लोगों का मांग था कि आप आइए, आप देखिए हम लोगों की समस्या को, तो वो लोग संतुष्ट हो गए। संतुष्ट हो गए तो हम लौटे, लौटे तो लौटने में वो लोग फिर हमको जो रोका, तो क्या बोल करके रोका, वो नेता आया, ये पहले से गांव वाला था तो नहीं रोका, गांव वाला जो पूछा हम उसका जवाब दिए। जब हम आए दोबारा तो वो कौन नेता वहाँ पर खड़ा था, उसका घर वहाँ से आधा किलोमीटर दूर है, वो उसको क्या मतलब हक बनता है।
कौन था कौन था?
वो माजिद नाम से एक लड़का है, वो दो नंबर आदमी है, वो गुंडा है, वो दो नंबर काम करता है, वो चोरी का जो मतलब गाड़ी चोरी होता है ना उसका सप्लायर है। वो एक ज़माने में पदाधिकारी के पास एक ठो लेटर पैड किसी पार्टी का, किसी कोई पार्टी है नेशनल या कौन पार्टी, कोई पार्टी है जिसका लेटर पैड में कुछ लिख लिख करके देता था, ये होना चाहिए वो होना चाहिए, और उसका उस लेटर पैड को लोगों को बेचता था, पैसा लेकर के लेटर पैड में कुछ लिख लिख करके देता था। तो आजकल वो पार्टी जो है ना उसको उस उसका लेटर पैड भी छीन लिया है और उसका पद भी छीन लिया है। अभी वो किस पार्टी में है, किन लोगों के साथ है, हमको नहीं जानकारी है, लेकिन यहाँ पर राजनीति करने वाला ख़ास लोगों के इशारे पर वो काम कर रहा है। और वहीं नहीं, बहुत जगह हम देखते हैं, हर गांव में लोग शरीफ हैं, अच्छे हैं, लोगों को काम चाहिए, काम मिल रहा है, लेकिन काम के बाद भी आज काम क्यों नहीं हुआ, अभी काम क्यों नहीं हुआ, इस तरह का समाज में लोग बोलने वाला है, वो किसके इशारे पर बोलता है, पब्लिक इसको समझ रही है। हमेशा यहाँ सब लोग जानते हैं कि गोपाल अग्रवाल जो है हमेशा यहाँ पर तनाव पैदा करने की कोशिश करता है, लोगों पर केस कराने की कोशिश करता है। हम लोगों से मांग करते हैं, हम प्रशासन से ज़्यादा पब्लिक से मांग करते हैं कि ऐसे लोगों को आप लोगों को जवाब देना चाहिए। अगर आप लोग ऐसे लोगों को जवाब नहीं दीजिएगा तो आने वाला समय इस जिस तरह पिछले 2005 से 2010 तक लोग यहाँ परेशान रहे, त्रस्त रहे, लोगों पर केस होता रहा, आज वहाँ रोकता है, आज वहाँ पर परेशान करता है लोग तो केस होता रहा है पिछले, मतलब अब भी केस होगा अगर इस तरह का लोग आ गया तो। इस तरह लोगों को अगर दिग आज वो लोग उत्तेजित करते हैं लोगों को, लोगों को झूठ सच समझा करके, मतलब काम का क्या मतलब है बताइए ना भाई। जब बालूबाड़ी में कटाव निरोधक काम करवाए, हम मदरसा का काम करवाए, हम बिजली का काम करवाए, हम पीसीसी का काम करवाए, हम अभी रोड का काम हो रहा है, तो सब काम होने के बाद हमको ज़रूरत होना चाहिए।
फिर भी तो लोग आपको माने घेर रहे हैं,
घेर रहा है तो कौन घेर रहा है? घेर रहा है हाँ, पॉलिटिक्स तो कर, करता ही है लोग, और गलत पॉलिटिक्स करता है।
तो इसका मतलब ये पार्टी पॉलिटिक्स है।
पॉलिटिक्स करता है तो गलत कर रहा है, और अगर हमको कोई घेर रहा है तो मतलब घेरने का जो वो होता है ना चक्रव्यूह में डालने का कोशिश, हमको ये पहली बार थोड़ी है, पिछले पाँच साल में भी डालने का कोशिश किया इलेक्शन के टाइम में। तो चक्रव्यूह को कैसे तोड़ना होता है ना पब्लिक के सहयोग से, वो हमको आता है।
माने आपको
जब पब्लिक मेरे साथ है, जनता मेरे साथ है, आज भी जनता अगर खड़े होकर के हमको कह दे कि आपको दाएं नहीं बाएं चलना है तो हम चल तैयार हैं। ऐसा थोड़ी है कि पब्लिक के भरोसे हम, मतलब प्रशासन बोल लोगता है ना, जब पूर्व मंत्री हैं, सचेतक हैं, हमारे साथ प्रशासन होना चाहिए था। अगर प्रशासन नहीं भी होता है तब भी हम किसके भरोसे चल रहे हैं? पब्लिक के भरोसे ना। एक गुंडा का मुकाबला, एक गुंडा का कभी परवाह नहीं किए, एक डकैत का कभी हम परवाह नहीं किए, एक जो गलत आदमी है उसका हमको हाँ
इलाके में डकैत चोरी है भी नहीं, इलाके में डकैत है भी नहीं।
नहीं तो मतलब किसी तरह का होता है वो प्रवृत्ति तो है ना, मतलब गुंडागर्दी का प्रवृत्ति है ना, तो वो तो है ही है, गुंडागर्दी का प्रवृत्ति है।
अभी मामला थाना में मामला भी दर्ज हुआ ये मामला लेके
तो यहाँ मामला दर्ज हुआ है। तो हम जब वापस आए तो वापस आने में जो आदमी पहले सौ आदमी जब थे तो उस वक्त सवाल नहीं किया गया, उस वक्त ये सवाल किया गया।
सौ आदमी में सब ग्रामीण थे
हाँ, पहले जो पहले जिस वक्त हम गए थे, जब पाँच बजे हम गए तो पाँच बजे सौ आदमी थे ना, एक आदमी एक जगह बीस पच्चीस आदमी थे, एक जगह बीस पच्चीस आदमी थे, एक जगह बीस आदमी, और एक जगह बीस पच्चीस आदमी, सौ आदमी से मुलाकात हुई तो उस वक्त लोग कड़े लफ्ज़ में तो कोई हमसे व्यवहार नहीं किया, कड़ा लफ्ज़ में कोई सवाल नहीं पूछा कि आपने ये काम क्यों नहीं किया, वो काम नहीं क्यों किया।
पहली बार।
लेकिन अंतिम में जब हम लौट रहे थे तो हमसे पूछता है लोग, वही आदमी माइक लेकर के, क्या जरूरत था दस बजे रात में माइक लेकर के वहाँ पर खड़ा होने के, जब हम बोल दिए तो उससे ज़्यादा आप नहीं नहीं करेंगे तो उस आप जवाब जो देना होगा दीजिएगा। जब हम कह दिए तो उस वक्त भी हमको जब रोक के पूछा गया कि आप ये जो रोड है कितना दिन में कीजिएगा, तो हम बोले कि आप कितना साल इंतज़ार किए हैं, हम कितना दिन हुआ है मेरे बनने का, वो पाँच टर्म, पाँच साल, ये पाँच साल, दस साल, आप दस साल इंतज़ार किए ना, दस दिन और इंतज़ार कीजिए, और दस दिन इंतज़ार कीजिए, उसके बाद रोड बनना, जैसे बारिश कम हो जाएगी रोड बनना शुरू हो जाएगा। इसी में गलत व्यवहार किया लोगों ने, और लोगों ने क्या, वो वही दो चार पाँच आदमी, पाँच दस आदमी, और लोगों को भड़काने का कोशिश किया, लोगों को उत्तेजित करने का कोशिश किया। नहीं तो वही लोग पहले थे, पहले थे तो, तो अच्छे से बात किए, अब बाद में भड़का दिया, लोगों को भड़काने का काम किया, जिंदाबाद मुर्दाबाद करने का काम किया, हमको रोकने का काम किया, मेरे साथ दुर्व्यवहार किया।
माने दूसरे पार्टी के दूसरे पार्टी के साजिश आपके छवि को खराब करने की।
हाँ एकदम हमेशा। लेकिन आदमी देखिए कितनों छवि साफ हो, जब कोई आदमी किसी का छवि खराब करने की कोशिश करता है तो उसका छवि खराब हो ही जाता है। इसलिए हम लोग ये कोशिश करते हैं कि हमारा छवि जितना साफ है उसको और साफ रखने के लिए क्या करना पड़े हम करते हैं। उस वक्त जब हमसे, जब अभी तो ये आदत हो गई है, जहाँ भी जाइए कुछ बात कीजिए तो एक तो मोबाइल लेकर के खड़ा हो जाता है। तो उस दिन, उस दिन हम ये कहते हैं, प्रशासन से ये मांग करते हैं कि शुरू से आखिर तक वो लोग जो मोबाइल लेकर के फोटोग्राफी कर रहा था, वीडियोग्राफी, वो वीडियोग्राफी कहाँ क्या हुआ। हम सबसे पब्लिक से भी मांग करते हैं कि उनसे मांग करें, उनसे ज़रूर मांग कर ले उन लोगों से कि वीडियोग्राफी जो शुरू से आखिर तक हो रहा था वो वीडियोग्राफी क्या हुआ। अब वहाँ पर अगर गांव का मसला है, बालूबाड़ी का मसला है, तो वो यहाँ का गिलाबाड़ी का एक, एक लड़का वहाँ पर, वहाँ पर क्यों कैसे चला गया दस बजे रात में? गिलाबाड़ी का लड़का क्या कर रहा था वहाँ पर? गिलाबाड़ी का एक आदमी वहाँ पर कैसे चला गया? अगर नेता ना पार्टी पॉलिटिक्स है, कुछ नेता और थे।
पार्टी पॉलिटिक्स है। किस पार्टी का?
अब देखिए पार्टी में किसी पार्टी का तो स्ट्रेंथ है ही नहीं, लेकिन लोग अपना अपना प्रयास कर रहा है और ये कोशिश कर रहा है कि हम इस तरह से अगर अंगड़ाई लेते रहेंगे तो पार्टी हमको अच्छा समझेगा, पार्टी समझेगी कि नहीं यही मजबूत आदमी है, इसलिए कर रहा है। और उस दिन सबसे ख़ास बात यह है कि वो लोग जो दुर्व्यवहार किया था और उससे पहले भी हमारा भांजा के साथ जो मारपीट किया था मेरे गैर मौजूदगी में, तो वो मारपीट उसके साथ भी करने का वो ये समझ रहा था कि हम मारपीट किए हैं, हर हालत में ये लोग यहाँ से जाएंगे तो हर हालत में केस होगा।
एफआईआर तो होता ही, मारपीट किया तो एफआईआर होता ही। तो वो हम लोगों को ये रोक, इसलिए रोक के रखा कि अगर रोक के रखेंगे और इसको मतलब कोई अगर मतलब इसका इंसाफ का पंचायत का ये करेंगे तो ये केस नहीं होगा, हम लोगों का केस हो जाएगा, हम लोग केस कर देंगे या हम लोगों की बात रह जाएगी, इसीलिए वो ऐसा कर रहा था। उसको डर था कि एफआईआर होता ही, यहाँ से निकलने के बाद एफआईआर होगा तो हम पर हम लोग उन लोगों पर कार्रवाई होगी, इसलिए वो लोग रोक के रखा था।
दोनों पक्षों में एफआईआर हुआ है।
हाँ, तो अब उनको वो लोग एफआईआर वो लोग भी लिख करके दिया है, हम लोगों के साथ जो बात हुई है हम लोग भी लिख के दिए हैं। आप लोग ये चैनल चलाते हैं, हम लोग आप लोगों को धन्यवाद देते हैं कि आप छोटी छोटी बात को, समस्या को समाज का लोगों के सामने लाने की कोशिश करते हैं। आपसे भी आग्रह है, आप जाइए वहाँ पर, हाँ जाइए, वो जो उधर मतलब जहाँ कटाव वाला काम के लिए दिखाने के लिए लोग गए थे, शाहनवाज ये लोग हैं, वहाँ पर कुछ लोग हैं, अब किसी का नाम हो आ गया हो, अब डर से बेचारा नहीं बोले, तो बहुत लोगों से पूछिए कि दो बात है।
जाएंगे इसके बाद।
एक लड़का मेरे साथ था जो अपनी मोटरसाइकिल पर लेके जा रहा था, तो वो भी जानता है कि वहाँ वीडियोग्राफी जो हो रहा था, तो वो वीडियोग्राफी दिखाए कि उसमें क्या है, किसके साथ क्या दुर्व्यवहार हुआ। या उन लोगों से पूछिए कि भाई आप लोग कोई देखे हैं विधायक जी को हाथ चलाते हुए, विधायक जी को उन लोगों को गाली देते हुए कोई देखे हैं, या कोई देखा है कि उसको मार लगी है? इस तरह की कोई बात नहीं थी। ये झूठा है और ये पहले से साजिश थी और पहले से, और ये बहुत जगह साजिश होती है, ये ये यहाँ पर खाली नहीं, बहुत जगह साजिश हो, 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 होती है बहुत जगह, और हर जगह साजिश का मतलब विरोध करने के लिए, साजिश का आ, साज, साजिश को हम नाकाम करने के लिए हम लोग तैयार बैठे हैं। हम कोई चोरी पहन करके नहीं बैठे हैं कि साजिश होगा तो हम नाकाम नहीं कर सकते हैं, हम नाकाम भी कर सकते हैं।
अच्छा विधायक जी, एक अंतिम सवाल आपसे, आपके इलाके विधानसभा क्षेत्र में पौवाखाली से लेकर ठाकुरगंज तक सैकड़ों भट्टे हैं जो जहरीली धुआं उगलती है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? लोग लोग के फल हुए हैं, उसके बाद सांस लेने में दिक्कत होती है, मैंने इसके बारे में आपका
नहीं नहीं, देखिए भट्टा जो ये लोग करता है ना, तो इन लोगों को परमिशन है, इन लोगों को परमिशन है, इसको रोक कोई नहीं सकता है क्योंकि ये परमिशन है बिना।
मैंने एक एक इलाके में इतने सैकड़ों भट्टे,
हाँ नहीं नहीं ठीक है, ठीक है, उनको समझ गए आपकी बात हम। तो ये लोग परमिशन लेके करता है, लेकिन परमिशन भी उसको तभी मिलेगा जब वो पोल्यूशन का लाइसेंस लेगा कि उस भट्टा के धुआं से, जहरीली गैस से यहाँ के लोगों को हानि नहीं हो, वो लेता है। आ, तो ये पहले भी हुआ है, अभी भी मान लीजिए चल रहा है, ऐसा नहीं है कि जांच तो चलता ही है हमेशा।
एक इलाके में सैकड़ों भट्टे बहुत बड़ी बात है सर।
हाँ, बहुत बड़ी बात है, बहुत जगह बहुत तरह का ध्यान दे रही है सरकार, दे रही है।
प्रशासन और सरकार को ध्यान देने की ज़रूरत है।
तो उसमें जो है ना, जो भी अभी ये है, हो सकता है दो चार भट्टा वाला हो, नहीं तो मैक्सिमम भट्टा वाला जो है वो पोल्यूशन का, मतलब पोल्यूशन का पोल्यूशन का लाइसेंस लिया हुआ है, जिससे जहरीली धुआं नहीं फैलने का संभावना है। और उसके बाद भी अगर जहरीली धुआं फैले तो इसका जांच में अगर आ जाता है ना तो उसको भी रोक दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि उसको परमिशन दे दिया जाएगा।
ये तो कागज़ तक ही सीमित है सर, पोल्यूशन तो कागज़ तक ही सीमित है।
सरकार भी पहनती है। हाँ, नहीं नहीं नहीं, वो ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, आप लिख के दे दीजिए।
आज भी इलाके में आ, आम पूरी आम आपके इलाके में नहीं मिलेंगे।
नहीं नहीं, आप लिख करके दे दीजिए। आप लिख करके अगर दीजिएगा कि नहीं नहीं, कोई भी जनता को, कोई भी लिख करके दे दे, जनता ही लिख करके दे दे, हम ही से लिखवा लीजिए कि भाई यहाँ पोल्यूशन हो रहा है इससे, तो जांच होगा ना।
हम कहा देंगे सर, जनता।
ऐसा नहीं कि जहाँ पोल्यूशन हो रहा है उसको रोक देगा, वो भी बात नहीं है। वो जांच होगा सही मायने में, उसके धुआं से अगर पोल्यूशन हो रहा है, होता रहा है, इसका हमेशा भी चेंजिंग होते रहता है। पहले हम लोग सिर्फ ये चिमनी चलाते थे, लोहा का चिमनी, हम खुद भट्टा चलाए हैं तो लोहा का चिमनी होता था, बाद में फिर वो फिक्स चिमनी होता था। अभी किस टाइप का वो लोग मतलब पोल्यूशन रहित वो चिमनी बनाया है, वो वो होता है। उसमें भी जांच में, और ये एक दो साल चलता है, जब उसमें भी पता लगाया जाता है, जांच होती रहती है कि अगर उससे हानि होगा तो हर हालत में उसको रोक दिया जाएगा, वो चलने नहीं दिया जाएगा।